Hello dear student, welcome to back my YouTube channel. Student, ये वीडियो स्पेशल मैंने फिफ्थ और एट्थ क्लास के बच्चों के लिए बनाई है। इसमें आपको बोर्ड पेपर किस तरह का आएगा, यानी इसका पैटर्न क्या होगा, क्वेश्चन किस तरह से आएंगे और ये पेपर हमारे कब होना है, मैं Time Table भी आपको इसी वीडियो में समझाऊंगा और पेपर किस तरह से आएगा वो भी समझाऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक बनी रहेगा। वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, मैंने एक नंबर का क्वेश्चन, दो नंबर, तीन नंबर का क्वेश्चन, फाइव नंबर के क्वेश्चन यहाँ पर नोट किए हुए हैं, दिख रहा है ना। तो एक नंबर के जितने भी क्वेश्चन हैं वो टेन क्वेश्चन आएंगे, यानी one into ten, ten number, हाँ, इक्वल टू टेन। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, जो टेन नंबर के क्वेश्चन हैं, एक नंबर का एक क्वेश्चन यानी टेन क्वेश्चन जो हैं वो एम सी क्यूज यानी ऑब्जेक्टिव जिसे हम ओ टी कहते हैं, इस तरह के क्वेश्चन आएंगे। नेक्स्ट है थ्री नंबर के क्वेश्चन, ये भी टेन क्वेश्चन आएंगे, यानी जिसे हम शॉर्ट क्वेश्चन कहते हैं, जो हमारे थर्टी नंबर के यानी three into ten equal to thirty, thirty number के क्वेश्चन रहेंगे, यानी शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें हमें प्रत्येक क्वेश्चन का तीन नंबर मिलेंगे। नेक्स्ट है लेंथी या डिटेल्ड जो क्वेश्चन रहते हैं, फाइव नंबर के क्वेश्चन, जो चार क्वेश्चन या फोर क्वेश्चन रहेंगे, और इस तरह से हमारा ट्वेंटी क्वेश्चन के ये फाइव नंबर के क्वेश्चन रहेंगे। तो स्टूडेंट एक नंबर के टेन क्वेश्चन, थ्री नंबर के टेन क्वेश्चन यानी थर्टी नंबर हो गए पूरे, और फाइव नंबर के फोर क्वेश्चन यानी ट्वेंटी हो गए। इस तरह से कुल मिलाकर के अपना ये पेपर है वो सिक्सटी नंबर का आएगा, चाहे फिफ्थ क्लास का हो चाहे एट्थ क्लास का हो। स्टूडेंट आपको यही पैटर्न पढ़ना पड़ेगा। जैसा कि हाफ ईयरली में आपने देखा फिफ्टी नंबर का क्वेश्चन था, इसमें आपको शॉर्ट लॉन्ग के दो क्वेश्चन मिले थे और इसमें दो प्लस हो गए हैं, यानी आपका ट्वेंटी नंबर का लॉन्ग के हो गए हैं, बाकी सेम वही है, तो सिक्सटी नंबर टोटल आपका आएगा। अब हम Exam pattern पढ़ चुके, अब हम पढ़ते हैं अपने Time Table को, कब से पेपर होना है। Time Table भी आपका Rajya shiksha kendra bhopal की तरफ से अपलोड कर दिया गया है, जो आपका तेईस मार्च से पेपर होना है। इसमें आपका दोनों ही कक्षाओं का टाइम रहेगा नौ बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक, ओके, यानी आपका ढाई घंटे का पेपर रहेगा, जिसमें मैं आपको बता दूं तेईस मार्च से दोनों ही कक्षाओं के पेपर होना है। अब पेपर की बात करें तो फिफ्थ क्लास का तेईस तारीख को किसका पेपर है, मैथ का पेपर है।
किसका पेपर है स्टूडेंट? मैथ का। और वहीं एट्थ का भी मैथ का ही पेपर है। दोनों ही कक्षाओं का मैथ का पेपर है। नेक्स्ट 25 डेट को यानी 25 तारीख को फिफ्थ क्लास का प्रथम भाषा का पेपर है, जो फर्स्ट लैंग्वेज आप सिलेक्ट करेंगे, इंग्लिश मीडियम वाला हो चाहे उर्दू हो चाहे हिंदी हो, जिसने जो भी लैंग्वेज सिलेक्ट की है, जो भी अपनी फर्स्ट लैंग्वेज रखी है उसका एग्जाम होगा। वहीं 8th class का साइंस यानी विज्ञान का पेपर होना है। अब 27 तारीख सोमवार को पर्यावरण अध्ययन यानी इन्वायरमेंटल स्टडी ईवीएस का फिफ्थ क्लास का पेपर होगा। वहीं साइंस सोशल साइंस जिसे एसएसटी कहा जाता है, सामाजिक विज्ञान, 8th class का 27 तारीख को पेपर है। 29 को बुधवार को आपका सामान्य अंग्रेजी यानी सेकेंड लैंग्वेज, जो भी आपकी सेकेंड लैंग्वेज है वो फिफ्थ क्लास का पेपर होना है, सेकेंड लैंग्वेज का, जिसकी भी सेकेंड लैंग्वेज जो भी आपने सेलेक्ट की हो वो। वहीं 8th class की फर्स्ट लैंग्वेज का पेपर है, जैसा कि आपने जो चूज किया है हिंदी अंग्रेजी जो भी माध्यम है उसमें फर्स्ट लैंग्वेज आपकी जो भी है उसका एग्जाम होना है। नेक्स्ट है शुक्रवार यानी 31, तो यहाँ पर अगर फिफ्थ क्लास की बात करें तो उनका हो चुका। अब जो भी अतिरिक्त भाषा एक्स्ट्रा जो भी लैंग्वेज होगी उसका पेपर होगा, अन्यथा यहीं पर उनका स्टॉप हो गया। अब 8th class की अगर बात करें तो 31 मार्च को सेकंड लैंग्वेज का पेपर होना है और 1 अप्रैल यानी 1 अप्रैल को आपका संस्कृत का पेपर होगा। वहीं संस्कृत के अलावा आपने चित्रकला वगैरह जो भी एक्स्ट्रा संस्कृत को छोड़ करके लिया होगा उसका एग्जाम होना है। तो इस तरह से आपका 23 मार्च से पेपर स्टार्ट होंगे और 1 अप्रैल को पेपर ख़त्म हो जाएंगे। तो स्टूडेंट अच्छा आप ये तो समझ ही गए कि हमारे पेपर कब होना है, बोर्ड पेपर का पैटर्न क्या होगा, क्वेश्चन किस तरह के आएंगे। अब आपको करना है स्टडी। तो स्टडी के लिए मैं आपको चैप्टर भी बता दूंगा कि चैप्टर जो रिड्यूस हुए हैं वो कितने हुए हैं, तो नेक्स्ट वीडियो में वो मैं आपको बहुत जल्दी अपलोड कर दूंगा। तब तक के लिए वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों में, और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो आपको तभी मिलेगा जब आप बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे। Thank you so much. जय हिंद।